नमस्कार, मैं हूं अमित सिंह और आप देख रहे हैं दृष्टि नाउ। jharkhand में एक मार्च से स्कूल जो है वो खोलने का आदेश सरकार के तरफ से आ गया है। उसके बाद लगातार स्कूल जो है वो अपने अपने तरीके से स्कूल को संचालित करने को लेकर तैयारियां कर रहे हैं। हमारे साथ अभी जिला स्कूल की प्रिंसिपल मैडम मौजूद हैं, उनसे हम जानते हैं कि कितना चैलेंजिंग होगा बच्चों को बिठाकर पढ़ाना स्कूल में, चूँकि कोरोना काल अभी ख़त्म नहीं हुआ है और ऐसे में स्कूल खुल रहा है तो क्या कुछ समस्याएं आएंगी पढ़ाने में बच्चों को। मैम, पहले तो दृष्टि नाउ में आपका बहुत स्वागत है। मैम,
Thank you sir.
ये ये बताइए मैम कि किस तरीके से बच्चों को बैठाइएगा, पढ़ाइएगा, चूँकि कोरोना काल अभी ख़त्म नहीं हुआ है, ऐसे में स्कूल खुल रहा है, कितना टफ हो जाएगा आप लोगों के लिए पूरे सिस्टम को मैनेज करना?
मार्च महीना से ही हमारा स्कूल बंद है और अभी क्लास आठ, नौवीं और एलेवेंथ को खोलने के लिए कहा गया है। एक मार्च 2021 से स्कूल खोलने के लिए कहा गया है। तो स्कूल में बच्चों को मैनेज करना, बैठाने में हम लोग को दिक्कतें आएंगी, क्योंकि स्कूल में बच्चों की संख्या काफ़ी है और अभी पहले से ही टेंथ और ट्वेल्थ के बच्चे आ रहे हैं और सोशल डिस्टेंस को हम लोग को ध्यान रखना है और रूम कम है, बेंच भी उस अनुपात में, सोशल डिस्टेंस के अनुपात में कम हो जाएंगे, इसलिए हम लोग को दिक्कतें तो आएंगी। लेकिन पहले भी हम लोग बच्चों के साथ व्हाट्सएप में जुड़े हुए थे, डीजे साथ और लर्नेटिक ऐप में भी हम लोग जुड़े हुए थे और उनको पढ़ाई करा ही रहे थे। और जब आएंगे बच्चे, सामने आएंगे, उनसे आमने सामने मुलाकात होगी, जो भी पढ़ाए हैं हम लोग वो कितना कैच पर कर पाए हैं उन पर हम लोग को ज़्यादा ध्यान देना है और हम लोग को पहले से ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा। चूँकि कुछ बच्चों के पास स्मार्टफोन था और नहीं भी था, तो बच्चों को हम लोग को नए सिरे से पढ़ाना पड़ेगा।
कितना बड़ा चैलेंज है मैम इस तरीके से, चूँकि पूरा एक साल लॉकडाउन रहा, उसके बाद बच्चे भी उस तरीके से पढ़ नहीं पाए, तो ऐसे में जब बच्चों का एग्ज़ाम होगा तो उसमें कितना प्रॉब्लम आएगा मैम?
चैलेंज तो है, चूँकि इतने पूरा एक साल स्कूल बंद था, बच्चे पढ़ पाए हैं, कितना कच कैच कर पाए हैं। हम लोग को जब हम लोग व्हाट्सएप ग्रुप में भी टेस्ट लेते थे तो बहुत अच्छा से बहुत से बच्चे उसमें सम्मिलित नहीं हो पा रहे थे, इसलिए जब बच्चे आएंगे तो बिल्कुल नए सिरे से उनके ऊपर हम लोग को ज़्यादा ही मेहनत करना पड़ेगा और जब एग्ज़ाम की बात आएगी तो कोर्स कंप्लीट करना भी ज़रूरी होगा हम लोग को।
क्या कुछ तैयारियां कर रही हैं, कैसे करिएगा मैम पूरे चीज़ को लेकर, जो लगातार आप देख रही हैं कि कोरोना जो है वो अभी भी लगातार जारी है और आप बता रही हैं कि आपके स्कूल में बच्चों की संख्या काफ़ी ज़्यादा है, एट नाइन्थ के बच्चे हैं, तो ऐसे में कैसे बच्चों को बिठा के पढ़ा पाइएगा?
एट्थ, नाइन्थ और एलेवेंथ के जब बच्चे आ जाएँगे तो हम लोग को प्रॉब्लम आएगी। फिर भी एक सवाल यहाँ है कि माँ बाप की बिना सहमति पत्र के वो लोग स्कूल नहीं आएँगे। जब सहमति पत्र लेके आएँगे तभी बच्चों को स्कूल में प्रवेश किया जाएगा। और बच्चे जब आएँगे तो अभी भी ऐसे भी सैनिटाइज हो रहा है स्कूल और हैंड वाश का भी यहाँ प्रबंध किया गया है। इसी तरीके से हम लोग दूरी मेंटेन करते हुए बच्चों को एक बेंच में दो बच्चे ही बैठा सकते हैं।
क्या मैम ऐसा नहीं होना चाहिए था कि पहले कोरोना का टीका सभी लोगों को लग जाता, उसके बाद स्कूल खोला जाता तो आप लोगों को भी आसानी होती इसमें?
कोरोना का टीका तो लग ही रहा है, लेकिन अभी भी ज़रूरी है कि पहले कोरोना का टीका लगना चाहिए था और लग भी रहा है, बहुतों को लग भी चुका है और धीरे धीरे ये हो भी जाएगा।
क्योंकि अभी लोगों तक नहीं पहुंचा है मैम, चूँकि फ्रंट लाइन में काम करने वाले लोग हों, चाहे जो आ, कह सकते हैं कि डॉक्टर्स हों, उन लोगों को लगा है। तो ऐसे में अगर स्कूल लेट से खुलता, जब सभी बच्चों को कोरोना का टीका लग जाता उसके बाद स्कूल खुलता, तो कितना आराम हो जाता आप लोगों के लिए। और क्या कहिएगा इस पर?
सर, कोरोना का टीका लगने के बाद अगर स्कूल खुल जाता तो अच्छा ही होता, लेकिन स्कूल का सेशन भी शुरू होने जा रहा है कि हम लोग स्कूल का सेशन अप्रैल महीना से शुरू करते हैं, इसलिए उसको मैनेज किया जाएगा, डिस्टेंस मेंटेन करके ही बच्चों को कुछ देने का प्रयास किया जाएगा। चूँकि बच्चे भी बहुत दिन हो गया और पढ़ाई से बहुत दूर हैं, इसलिए ज़रूरी है बच्चों को लाइन अप करना, इसलिए स्कूल खुल सकता है।
तो ये हमारे साथ जिला स्कूल की प्रिंसिपल मैडम थी, जिन्होंने बताया कि काफ़ी चैलेंजिंग होगा चूँकि स्कूल में बच्चों की संख्या काफ़ी अधिक है। ऐसे में अगर सभी बच्चे स्कूल आते हैं तो उनके उनको मेंटेन करना, सोशल डिस्टेंसिंग के साथ बैठाना एक बहुत बड़ा चैलेंज होगा। हालांकि स्कूल जो है वो अपने तरफ से प्रयास पूरा कर रहा है और सैनिटाइज़र और मास्क की भी व्यवस्था, या हैंड सैनिटाइज़र की बात करें या मास्क की बात करें तो स्कूल अपने तरफ से भी उपलब्ध कराएगा बच्चों को। लेकिन कहीं ना कहीं प्रिंसिपल को इसका डर है कि बच्चों को अगर एक जगह बैठाएंगे और एक बच्चे अगर आते हैं ज़्यादा संख्या में तो कहीं ना कहीं सिस्टम जो है स्कूल का वो कहीं ना कहीं बिठाने में गड़बड़ आएगा। सहयोगी रिकी राज के साथ अमित सिंह, दृष्टि नाउ।